नमस्कार दोस्तों, आज हम pipal sichane ki kahani सुनेंगे। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट्स बॉक्स में जय श्री हरि विष्णु जरूर लिखें। आइए कहानी सुनते हैं। एक बूढ़ा ब्राह्मण था, वह रोज पीपल को जल से सींचता था। पीपल में से रोज एक लड़की निकलती और कहती, पिताजी मैं आपके साथ जाऊंगी। यह सुनते सुनते बूढ़ा दिन ब दिन कमजोर होने लगा। तो बुढ़िया ने पूछा कि क्या बात है। बूढ़ा बोला कि पीपल से रोज लड़की निकलती है और कहती है कि वह भी मेरे साथ चलेगी। बुढ़िया बोली कि कल ले आना उस लड़की को। जहाँ छह लड़कियां पहले से ही हमारे घर में है, वहाँ सातवीं लड़की और सही। अगले दिन बूढ़ा उस लड़की को घर ले आया। घर लाने के बाद बूढ़ा आटा मांगने गया तो उसे पहले दिनों की अपेक्षा ज्यादा आटा मिला था। जब बुढ़िया वह आटा छानने लगी तो लड़की ने कहा कि लाओ माँ, मैं छान देती हूँ। जब वह आटा छानने लगी तो पूरी परात भर गई। उसके बाद माँ खाना बनाने लगी तो लड़की बोली कि आज रसोई मैं बनाऊंगी। तो बुढ़िया बोली कि नहीं, तेरे हाथ जल जाएंगे। लेकिन लड़की नहीं मानी और वह रसोई में खाना बनाने लगी। तो उसने तरह तरह के छत्तीसों व्यंजन बना डाले और आज सभी ने भरपेट खाना खाया। इससे पहले वह आधा पेट भूखा ही रहते थे। रात हुई तो बुढ़िया का भाई आया और कहने लगा कि दीदी मैं तो खाना खाऊंगा। बुढ़िया परेशान हो गई कि अब खाना कहाँ से लाए। लड़की ने पूछा, माँ क्या बात है? उसने कहा, तेरा मामा आया है और वह रोटी खाएगा। लेकिन रोटी तो सबने खा ली है, अब उसके लिए कहाँ से लाऊंगी? लड़की बोली, मैं बना दूंगी। और वह रसोई में गई और मामा के लिए छत्तीसों व्यंजन बना लाई। मामा ने भरपेट खाना खाया और कहा भी कि ऐसा खाना इससे पहले उसने कभी नहीं खाया है। बुढ़िया ने कहा कि भाई तेरी पावनी भांजी है, उसी ने बनाया है। शाम हुई तो लड़की बोली कि माँ चौका लगा के चौके का दिया जला देना, मैं कोठे में सो जाऊंगी। बुढ़िया बोली कि नहीं बेटी, तू डर जाएगी। लेकिन वह बोली कि नहीं माँ, मैं नहीं डरूंगी और मैं अंदर कोठे में ही सोऊंगी। वह कोठे में ही जाकर सो गई। आधी रात को लड़की उठी और चारों ओर आंख मारी तो धन ही धन हो गया। वह बाहर जाने लगी तो एक बूढ़ा ब्राह्मण सो रहा था। उसने देखा तो कहा कि बेटी तू कहाँ चली? लड़की बोली कि मैं तो दरिद्रता दूर करने आई थी, अगर तुम्हें दूर करवानी हो तो करवा लो। उसने बूढ़े के घर में भी आंख से देखा तो चारों ओर धन ही धन हो गया। सुबह सवेरे जब सब उठे तो लड़की को न पाकर उसे ढूंढने लगे कि पावनी बेटी कहाँ चली गई है। बूढ़ा ब्राह्मण बोला, वह तो लक्ष्मी माता थी जो हमारे साथ मेरी दरिद्रता भी दूर कर गई। बोलिए माता लक्ष्मी की जय। माता लक्ष्मी की आप सभी पर सदैव कृपा बनी रहे।
अब आइए दूसरी कथा सुनते हैं। एक समय एक गुजरी थी, उसने अपनी बहू को एक दिन दूध दही बेचने को कहा। वह बेचने गई तो रास्ते में औरतें पीपल पथवारी सींचती हुई दिखी। इस पर उसने उन औरतों से पूछा कि आप क्या कर रही हो? औरतों ने कहा कि हम पीपल पथवारी सींच रही है, इससे घर में धन धान्य बढ़ता है और खोया पति भी मिल जाता है। बहू बोली, ऐसी बात है तो मैं पानी की जगह दूध व दही से ही सींचूंगी। गुजरी बहू ने रोज सुबह दूध दही बेचते समय पीपल पथवारी को दूध दही से सींचना शुरू कर दिया। जब सास दूध दही के रुपए मांगती तो वो कह देती कि महीना पूरा होने पर हिसाब दे देगी। इसके बाद जब कार्तिक का महीना पूरा हो गया तो वह पीपल पथवारी के चरणों में पड़ गई। इस पर पीपल पथवारी ने पूछा कि क्या बात है, तो उसने कहा कि आज सास दूध दही का हिसाब मांगेगी। पीपल पथवारी बोली कि मेरे पास तो रुपए नहीं है, यह पत्थर और पान के टुकड़े हैं जिसे ले जा। बहू वही साथ ले गई और उसे एक अलमारी में रख दिया। इसके बाद डर के मारे वह चद्दर ओढ़कर सो गई। कुछ देर में सास बोली कि बहू दूध दही के रुपए ला। बहू बोली, मैं जो लाई हूँ वह मैंने अलमारी में रख दिया है। सास ने अलमारी खोलकर देखा तो उसमें हीरे मोती जगमगा रहे थे, धन का भी ढेर लगा था। सास ने बहू को आवाज लगाई कि बहू तू इतना धन कहाँ से लाई है? बहू ने आकर देखा तो सच में धन के भंडार भरे थे। इस पर बहू ने सास को सारी बात बता दी। सास ने कहा कि अब मैं भी कार्तिक मास में पीपल पथवारी को सींचूंगी। इसके बाद जब कार्तिक मास आया तो सास दूध दही बेचने लगी, पर वह दूध दही बेचने के बाद खाली हांडी में पानी भरकर उसे पीपल पथवारी में डाल देती। पूर्णिमा के दिन उसने अपनी बहू से कहा कि वह उससे दूध दही के रुपए मांगे। जब बहू ने उनसे रुपए मांगे तो वह भी पीपल पथवारी के चरण पकड़कर कहने लगी कि मुझसे बहू रुपए मांग रही है। इस पर पीपल पथवारी ने उसे भी पत्थर और पान के टुकड़े दे दिए, जिसे सास ने अलमारी में ले जाकर रख दिए। इसके बाद जब बहू ने अलमारी खोलकर देखी तो उसमें कीड़े मकोड़े मिले। इस पर सब कोई कहने लगे कि बहू तो सत की भूखी थी, लेकिन सास ने धन की भूखी होकर पीपल पथवारी को सींचा, इसलिए उसे फल नहीं मिला। हे पथवारी माता, जैसे बहू को दिया वैसा सबको देना, जैसा सास को दिया वैसा किसी को न देना। बोलिए पीपल पथवारी माता की जय। अब आइए दूसरी कथा सुनते हैं। हिंदू धर्म में पीपल के पेड़ का विशेष महत्व है। इसे देवताओं का निवास स्थान माना जाता है, इसलिए इसकी सिंचाई व पूजन पुण्यदायी कहा गया है। पर बहुत कम लोग जानते हैं कि पीपल की जड़ को शनिवार के दिन सूर्योदय के बाद नहीं सींचना चाहिए। मान्यता के अनुसार ऐसा करने पर मनुष्य का सर्वनाश हो जाता है। इस संबंध में भगवान श्री कृष्ण से जुड़ी एक कथा धर्म ग्रंथों में प्रचलित है। आज हम वही आपको बताने जा रहे हैं।
भगवान श्री कृष्ण की श्रेष्ठ पटरानी रुक्मणी की एक छोटी बहन कुलक्ष्मी बहुत दरिद्र और कलहकारी थी। उसका विवाह करने के लिए रुक्मणी ने भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना की थी। इस पर श्री कृष्ण ने कुलक्ष्मी का विवाह वनवासी मुनि से करने की बात कही, ताकि वन में रहने से वह किसी से कलह नहीं कर पाए और मुनि के संग से सुधरने की संभावना भी रहे। रुक्मणी की सहमति पर श्री कृष्ण ने उसका विवाह एक वनवासी मुनि से करवा दिया, पर वह मुनि की संगत से भी नहीं सुधरी। उल्टे उसने मुनि की पूजा अर्चना, दान पुण्य व हवन आदि कार्यों का भी विरोध किया। इस पर मुनि उसे जंगल में दूर एक ऊंचे पीपल के पेड़ के पास बिठाकर वापस आश्रम लौट आए। पीपल पर बैठी कुलक्ष्मी आधी रात को रोने लगी तो रुक्मणी के कहने पर श्री कृष्ण उसके पास गए। श्री कृष्ण उसे मुनि का विरोध नहीं कर उनके अनुसार आचरण करने की सलाह दी, पर उसने खुद को स्वभाव से लाचार बताते हुए ऐसा नहीं कर पाने की बात कही। ऐसे में भगवान ने कहा कि फिर तो ऐसे कलहकारी का एकांत में रहना ही अच्छा है। बोले, मेरी आज्ञा है कि तुम लक्ष्मी सहित सभी देवताओं के वास वाले इस पीपल के वृक्ष के पास ही वास करो। शनिवार के दिन सूर्योदय से पहले पीपल पूजने वालों को तो लक्ष्मी मिलेगी, लेकिन सूर्योदय के बाद किया जाने वाला पूजन तुम्हें अर्पित होगा। उससे पूजा तुम्हें मिलेगी और उसके घर में तुम्हारा वास हो जाएगा। तब से ही शनिवार को सूर्योदय से पहले ही पीपल को सींचने व पूजन करने का विधान है। मान्यता बन गई कि सूर्योदय के बाद पीपल पूजन से घर में कुलक्ष्मी का वास होता है और सब सर्वनाश हो जाता है। बोलिए कृष्ण जी की जय, लक्ष्मी माता की जय। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।